ओके फ्रेंड्स, तो आज डे 17 है और आज हम आईओटी बेस्ड एक प्रोजेक्ट बनाएंगे, ठीक है। तो आज हम आईओटी होम ऑटोमेशन का प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं। डे 16 तक हम कंप्लीट कर चुके हैं और ये हमारी पेड क्लास है और पेड क्लास के स्टूडेंट इस सेशन को देख पाएंगे, ठीक है। तो आज हम Firebase के साथ Mit ऐप को कैसे कनेक्ट करना है और Firebase का यूज़ कैसे करेंगे। देखिए, Firebase बेसिकली होता क्या है, एक ऑनलाइन database है, ठीक है। हम जो है किसी वेबसाइट के ऊपर कोई डेटा चेंज करते हैं, 0 या 1 या इस तरह का कोई सेंसर डेटा वहाँ पे पहुँचाते हैं और वो database जो है वापस रिस्टोर होता है हमारे Arduino में और वहाँ से हम कोई भी चीज़ ऑन ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक ऑनलाइन database है और इसको एक Mit ऐप जो रहेगी, Mit ऐप इन्वेंटर आप जानते होंगे, इसके ऊपर कई सारे वीडियोस बनाए हैं। इनसे एक एंड्रॉयड ऐप बनेगी जिससे मोबाइल फ़ोन से हम Firebase के ऊपर 0 या 1 को पहुँचाएंगे और फिर Firebase जो है हमारे Arduino डिवाइस को कंट्रोल कर लेगा और उससे हम होम ऑटोमेशन कर पाएंगे, किसी भी चीज़ को ऑन ऑफ कर पाएंगे। इस तरह का हम प्रोजेक्ट बना रहे हैं, ठीक है। तो जब भी हमारा Arduino या जो भी आईओटी डिवाइस है वो Firebase से डेटा लेगा और Firebase को डेटा कौन चेंज करेगा, Mit ऐप करेगा, जो हम एंड्रॉयड ऐप बनाएंगे वो, ठीक है। तो इस तरह का सिस्टम आज हम बनाने वाले हैं। तो देखिए, ये सारा ट्यूटोरियल दिया हुआ है, ये आप पढ़ लेना। वैसे मैंने आपको समझा दिया है कि Firebase एक ऑनलाइन database है और इसका कैसे यूज़ करना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो इस पूरे प्रोजेक्ट को हम तीन पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। पहला part creating Firebase account. Firebase account को कैसे रेडी करना है कि वो डेटा एक्सेप्ट कर सके, ये हम करेंगे। दूसरे पार्ट में ऐप मेकिंग रहेगा और तीसरे पार्ट में Arduino प्रोग्राम रहेगा, कैसे उसको जो भी डेटा चेंज हुआ है वेबसाइट पे उसको हम कैसे रिसीव करके हमारे डिवाइस को ऑन ऑफ करें, ठीक है। तो बेसिकली आज के सेशन में तो केवल क्रिएटिंग Firebase अकाउंट ही रहेगा। तो सबसे पहले देखिए, ये Firebase अकाउंट आपको एक लिंक दिया हुआ है, यहाँ पर इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इस पेज के ऊपर पहुँच जाएंगे। देखिए, मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ। अच्छा, ये जो पेज है ना, जो वेब पेज मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसका लिंक मेरे पेड सब्सक्राइबर्स को ही मिलेगा, ठीक है। जो ऑलरेडी कोर्स कर रहे हैं पेमेंट करके वही देख पाएंगे इस वेब पेज को। आप सभी बाकी जो मेरे व्यूअर्स हैं यूट्यूब पे वो इसको नहीं देख पाएंगे, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर मैंने ये वीडियो यूट्यूब पे डाला है आप लोगों के नॉलेज के लिए, तो बस आपका नॉलेज बूस्ट करने के लिए कि कैसे ये वर्क करता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो लॉगिन कर लेंगे, आपका अकाउंट लॉगिन होना चाहिए, ठीक है। जब आप अगर लॉगिन होंगे तो आपको आपके जितने भी database बनाए हैं यहाँ पर आपको दिखाई देंगे, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे होंगे, मैंने कई सारे प्रोजेक्ट्स यहाँ पर बना रखे हैं, न्यू आईओटी प्रोजेक्ट और एक्सपेरिमेंट और प्रोजेक्ट 1। इस तरह से आप जो भी नाम देना चाहें अपने प्रोजेक्ट को दे सकते हैं, ठीक है।
तो अभी रिसेंटली जो बनाया हुआ ये पहला वाला न्यू आईओटी जो है वो पहला रिसेंटली बनाया है और कैसे बनाया ये बताने वाला हूँ, ठीक है। अभी देखिए यहाँ गायब हो गया ना, अब बनाते हैं। हम यहाँ क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए, वैसे मैंने इस वेब पेज पे हर एक स्क्रीनशॉट दिया हुआ है, तो आप अगर एक एक स्क्रीनशॉट का भी फॉलो करेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कैसे बनाना है। फिर भी एक वीडियो ट्यूटोरियल मैंने बनाया है मेरे स्टूडेंट की रिक्वायरमेंट पे, रिक्वेस्ट पे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्रिएट न्यू पे क्लिक किया और यहाँ पे कोई भी नाम देंगे, तो हम नाम यहाँ क्या दे रहे हैं, दे देते हैं यहाँ पे new IoT project, new IoT project. तो इस तरह का नाम आप यहाँ पर दे सकते हैं। देखिए आप यहाँ पर जो है अंडर स्कोर यूज़ नहीं कर पाएंगे नाम में। देखिए यहाँ अंडर स्कोर करने की कोशिश करता हूँ, देखिए एरर आ गया, ठीक है। हाँ, यहाँ पर आप डैश यूज़ कर सकते हैं, माइनस का जो साइन है वो यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको मैं एडिट करके यहाँ माइनस कर देता हूँ। तो न्यू आईओटी और यहाँ प्रोजेक्ट के इधर भी हम माइनस लगा देते हैं, ठीक है। ये जो भी नाम आप देना चाहें यहाँ दे सकते हैं, जो आपको ठीक लगे, ठीक है। तो मैं अभी यहाँ पे न्यू आईओटी प्रोजेक्ट नाम देता हूँ और यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद अभी आप देखिए यहाँ पर आपको इनेबल करना है क्या एनालिटिक्स, हाँ इनेबल करना है, ठीक है। फिर से कंटिन्यू दबाएंगे। अब हम थर्ड स्टेज पे पहुंच गए हैं। अब ये पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, कौन सा अकाउंट आप यूज़ करेंगे। देखिए यहाँ पर एक डिफ़ॉल्ट अकाउंट होता है और एक मैंने ऑटोबोट्स वाला अलग बना रखा है, तो मैं ऑटोबोट्स वाला चूज़ कर रहा हूँ। आप डिफ़ॉल्ट अकाउंट ही चूज़ कर लेना, ठीक है, अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर देखिए क्रिएट प्रोजेक्ट दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे, ओके। तो ये नया हमारा एक प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया है और उसका नया डाटाबेस यहाँ पर तैयार हो जाएगा। अभी देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये प्रोसेसिंग हो रही है ना। तो ये जो डेटाबेस यहाँ पर बनेगा इस प्रोजेक्ट का, इसका हम वेरिएबल यूज़ कर सकते हैं, कई जगह पर यूज़ कर सकते हैं। और केवल एक डेटाबेस बना के भी आप अपने चार पाँच दस जितने भी क्लाइंट हैं उन सब की रिक्वायरमेंट फुलफ़िल कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको जैसे कि एक डिवाइस बनाया है तो एक डिवाइस के लिए एक प्रोजेक्ट, दूसरे डिवाइस के लिए दूसरा प्रोजेक्ट, नहीं, एक ही डिवाइस के लिए, मतलब एक ही प्रोजेक्ट में आप चार पाँच दस जितने भी डिवाइसेज है, एक क्लाइंट की पूरी नीड्स इसमें आप फुलफ़िल कर सकते हो या कई सारे क्लाइंट्स की भी नीड्स इसमें फुलफ़िल कर पाओगे। चलिए देखिए यहाँ पर ये बन गया है, इसको मैं कंटिन्यू कर देता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही कंटिन्यू करेंगे आपको जो फर्स्ट पेज है कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा, ये दिख रहा है आपको, ठीक है। तो जब भी आप यहाँ फायरबेस पे जाएंगे आपको इस तरह का ये पेज दिखाई देगा। अब आप क्या करेंगे, आप जाएंगे यहाँ पर, कहाँ पर जाएंगे ध्यान से सुनिएगा, है ना। आप ये होम पेज पे आए, आपने जो नया बनाया आपको यहाँ दिख रहा है, कौन सा है, क्या नाम है, ये न्यू आईओटी प्रोजेक्ट, ठीक है। तो इस पर आपने क्लिक किया, हम क्रिएट कर चुके थे अभी तक, है ना। अब आप क्या करने वाले हैं, हम इसको जो है जो हमारा स्पेसिफिकेशन कॉन्फ़िगरेशन जो चाहिए हमें इसमें database एडिट करने के लिए, तो वो हम इसमें से रिक्वायरमेंट लेने वाले हैं। तो हम यहाँ जाएंगे, देखिए बिल्ड में, बिल्ड में जाके रियल टाइम database दिखेगा आपको। ये देखिए, ये रहा रियल टाइम database, ठीक है। और भी कई सारे ऑप्शन हैं, ध्यान से देखिएगा, है ना। देखिए एनालिटिक्स भी है, रन भी है, लेकिन जो मैं काम की चीज़ बता रहा हूँ सीधे वहीं जाइए। कहाँ जाना है, जो बिल्ड दिया हुआ है इस बिल्ड में नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको रियल टाइम database दिखेगा। हम्म, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने पर कुछ इस तरह का सिनेरियो आएगा आपके सामने। हमें क्रिएट करना पड़ेगा रियल टाइम database. तो यहाँ पर देखिए अभी आने वाला है, थोड़ा स्लो चलेगा। देखिए आईओटी प्रोजेक्ट रहेगा ना, और हम फ्री में चला रहे हैं, हम कोई इसके लिए पे भी नहीं कर रहे हैं Firebase को, तो हमको थोड़ा सा बैंडविड्थ कम ही मिलता है, ठीक है। पर आईओटी है, दुनिया के किसी भी कोने से बटन दबाया तो अगर कुछ सेकंड का डिफरेंस आता है तो इतना आएगा ही आएगा, ठीक है। चलिए तो ये खुला। अब यहाँ पर देखिए ऊपर बटन दिख रहा होगा आपको, क्रिएट न्यू database. यहाँ पर ऊपर की तरफ ये दिख रहा है क्रिएट database, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद एक और मैसेज आपके सामने आएगा, ये कि आपका database कहाँ रखा हुआ होगा। यहाँ पे देखिए क्लिक करेंगे तो अलग-अलग ऑप्शन है, आप तो यूनाइटेड स्टेट्स वाला ही ले लीजिए। तो database कहाँ रखा रहेगा, यूनाइटेड स्टेट्स के सर्वर पे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए इस तरह का ऑप्शन आएगा, तो इसमें ऊपर वाला ही ले लीजिए, लॉक्ड मोड। हम्म, ये भी ले सकते हैं, पर आप ऊपर वाला ही ले लीजिए अभी, ठीक है। और इनेबल कीजिए, ओके। तो अभी यहाँ पर हमने database बना दिया और देखिए ये एक यूआरएल है ना, ये लिंक है, इसको आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्लिक करूँगा मैं तो ये क्या लिखा हुआ आ रहा है, कॉपीड, ठीक है, कॉपी टू क्लिपबोर्ड। तो ये आपको कॉपी करना रहेगा। तो एक चीज़ तो ये यूआरएल हो गया है ना, ये यूआरएल लोकेशन रहेगा database का। और देखिए वैसे मैंने यहाँ पे पूरा बताया हुआ है कैसे कैसे कहाँ जाना है, हर एक चीज़ का स्क्रीनशॉट डॉक्यूमेंटेशन प्रॉपर कर रखा है। तो इस तरह से आप बना के यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पे आप इस तरह से स्टेप वाइज कैसे बढ़ रहे हैं, फिर कहाँ जाना है, देखिए database में गए, यहाँ पे क्रिएट न्यू पे गए और यहाँ पे देखिए रियल टाइम database बनाया और ये एड्रेस कॉपी करना है। ये यहाँ पे मैंने कॉपी पेस्ट भी कर दिया। ये वैसे ये इसका ये लिंक हटा दूंगा मैं, है ना, ये वाला प्रोजेक्ट ही हटा दूंगा, बस ये केवल आपको समझाने के लिए यहाँ दिया था, ओके। तो इन लिंक का यूज़ करके मेरा सिस्टम हैक करने की कोशिश मत करना आप लोग, ओके। तो वहाँ से आप डेटा जो है यहाँ से कॉपी कर लेंगे और अब आप जाएंगे, ध्यान से सुनना, यहाँ दिख रहा है सेटिंग्स में जाएंगे, प्रोजेक्ट सेटिंग्स, हम्म, इसके बाद सर्विस अकाउंट दिख रहा है, ये रहा सर्विस अकाउंट, यहाँ जाएंगे। अब सर्विस अकाउंट के बाद खुल रहा है अभी, हम्म, यहाँ पे देखिए ये database सीक्रेट्स दिख रहा है, यहाँ जाना है और इस database सीक्रेट्स में आप देखेंगे कि ये नीचे देखिए ये सीक्रेट की आ रही है ना, इस सीक्रेट की को यहाँ पे शो करो। अब इसको कॉपी करो, ये कॉपी का सिंबल आ रहा है, कॉपी करो। ये सीक्रेट की हमको चाहिए, ये हमारा टोकन रहेगा, इसी टोकन से हम एक्सेस कर पाएंगे इस database को, इस प्रोजेक्ट को, और उसमें डेटा चेंज कर पाएंगे। ठीक है, तो इसको मैं देखिए एक नोटपैड ओपन किया और यहाँ पे मैं सबसे पहले तो ये सीक्रेट की जो भी उठाई थी, जिसे हम टोकन भी कहते हैं, इसको मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। और एक और जो मैंने बताया था ना आपको रियल टाइम database का यूआरएल, वो भी उठाना पड़ेगा। चलिए मैं वापस उठा लेता हूँ। हम्म, ये हमारा पेज है, इसमें देखिए यहाँ पर रियल टाइम database ये रहा, इस पे गए और यहाँ पर जो यूआरएल था इसको हम ये क्लिक करके कॉपी कर लेते हैं। अब ये हमारा नोटपैड, इसके अंदर हम इस चीज़ को पेस्ट कर देंगे। देखिए की जो है ना, ये क्रेडेंशियल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्रेडेंशियल्स होंगे तभी आपकी ऐप जो है वो आपके Firebase के इस प्रोजेक्ट को कंट्रोल कर पाएगी। तो आपके जितने भी क्लाइंट होंगे जिनके लिए आप, आप प्रोजेक्ट बना रहे हो, उन सब के लिए जो ऐप है वो स्पेशल बन रही है, वो उनकी ऐप से उनका ही प्रोजेक्ट कंट्रोल होगा। ठीक है, मतलब ऐसा नहीं हो कि आप एक ही ऐप जो है कई सारे क्लाइंट्स को दे दो, नहीं तो फिर सभी के ऑन ऑफ करने से केवल एक ही प्रोजेक्ट ऑन ऑफ होगा आपका। ठीक है, तो हर एक क्लाइंट का ये अलग बनेगा ऐप। अब देखिए यहाँ पे आप डाउनलोड में जाएंगे और यहाँ पे आपको ए आई ए फाइल डाउनलोड होगी। तो ए आई ए फाइल जो आप डाउनलोड कर रहे हैं, यहाँ पर आप देखिए रिक्वेस्ट करेंगे। ये एक्चुअली मैंने बताया ना ये पेड है, इसको मैंने जो है लॉक कर रखा है। आप एक बार रिक्वेस्ट सेंड करेंगे, मुझे रिक्वेस्ट मिलेगी, मैं यहाँ से अलाउ करूँगा। फिर अलाउ करने के बाद आप यहाँ पे वापस रिफ़्रेश करेंगे तो आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, ये देखिए मैसेज मेरे पास आएगा, मैंने अलाउ कर दिया है मेरे फ़ोन से। अब थोड़ी देर में आप यहाँ पे वापस जब रिफ़्रेश करेंगे तो आपको जो Mit app की ए आई ए फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी।
ठीक है, तो मैंने बैकग्राउंड में प्रोसेस कर दिए। अब हम जाएंगे यहाँ पे और रिफ़्रेश करेंगे आप लोग, और जैसे ही रिफ़्रेश करेंगे आपको जो है ए आई ए फाइल डाउनलोड हो जाएगी। अगले सेशन में मैं आपको जो है ए आई ए फाइल कैसे बनाई स्टार्टिंग से बताऊंगा। ठीक है, अभी फ़िलहाल हम ए आई ए डायरेक्ट ले लेंगे और उसको अपने Mit App में इंपोर्ट करा लेंगे। देखिए ये मैंने रिफ़्रेश किया तो ये ए आई ए फाइल है आई ओ टी Firebase नाम से, इसको हम डाउनलोड कर लेंगे। ये डाउनलोड का बटन है, ये आप दबाएंगे और फाइल डाउनलोड हो जाएगी। यहाँ पर देखिए डाउनलोड हो रही है। ठीक है, क्योंकि मैं पहले भी कर चुका था इसलिए आगे इसमें वन लिखा हुआ है ब्रैकेट में। ठीक है, चलिए ये पूरी तरह से डाउनलोड हो गई है। अब आप Mit App Inventor पे जाएंगे। Mit App Inventor वैसे मैं पहले आपको सिखा चुका हूँ कैसे उसको बनाना है कोई भी ऐप। तो आप Mit App Inventor पे जाएंगे और इस चीज़ को इंपोर्ट कर लेंगे, जो ए आई ए फाइल थी इसे इंपोर्ट करेंगे। कैसे करेंगे बता रहा हूँ। यहाँ देखिए हमने नया एक टैब लिया और यहाँ गूगल में Mit App Inventor लिख देंगे। ठीक है, ये लिख दिया हमने Mit App Inventor। और अब ऐसा लिखने के बाद देखिए यहाँ पर ये लिंक आया है, इसको क्लिक करेंगे और Mit App Inventor खुल जाएगा। यहाँ पर भी आप ऑलरेडी लॉगिन होने चाहिए। ठीक है, मैं ऑलरेडी लॉगिन हूँ, उसमें नहीं है तो आप जीमेल आईडी से लॉगिन हो जाएंगे। फिर क्रिएट ऐप्स पर जाएंगे। क्रिएट ऐप पर जाने के बाद आपको जो है कुछ इस प्रकार का एक वेलकम स्क्रीन दिखाई देगा। इसको आप कैंसिल कर दीजिए, नीचे से क्लोज़ कर दीजिए। ठीक, अब आप क्या करेंगे, आपके जो प्रोजेक्ट्स है यहाँ पर इसमें जाएंगे माय प्रोजेक्ट्स। यहाँ पर जितने भी प्रोजेक्ट पर काम किया होगा ना सब दिख रहे हैं, लेकिन आप क्या करेंगे, यहाँ प्रोजेक्ट्स में जाएंगे और इंपोर्ट ये फ्रॉम माय कंप्यूटर, तो import A I A from my computer पे क्लिक करेंगे। अब फाइल ब्राउज़ करेंगे जो कि हमने रिसेंटली डाउन किया, डाउनलोड किया था, तो वो डाउनलोड वाले फोल्डर में मिल जाएगा। ये रहा, इस पर क्लिक करेंगे और इसको ओपन करेंगे। तो अब हमारी यहाँ पर जो है फाइल ओपन हो गई है, होने वाली है ना, ये आ गई। ओके दबाइए, ये फाइल का नाम आ गया, एडिट करने के लिए आ गया है नाम। नाम आप अपनी मर्जी से दे सकते हैं यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे टू लिख देता हूँ, ऑटोमेशन टू, कोई भी नाम आप दे सकते हैं यहाँ पे अपनी मर्जी से। ठीक है, ओके किया।
और ये देखो, ये हमारा प्रोजेक्ट्स में ये नाम आ गया है। अब ये खुल गया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने दो बटन बना रखे हैं ऑलरेडी, एक ऑन करने का है, एक ऑफ करने का है, ठीक है। जब Mit ऐप बनाना सिखाऊंगा ना तब बताऊंगा कि ये बटन कैसे लेके आना है, बटन के नंबर कैसे बढ़ाना है, कैसे क्या-क्या करना है। मेरा विजिटिंग कार्ड भी इसमें दिया हुआ है। फ़िलहाल क्योंकि हमने Firebase का वीडियो है ये, तो Firebase को Mit ऐप से कैसे कंट्रोल कर रहे हैं, तो उसके लिए ये ए आई ए फाइल ली और इन दो बटन से हम देखेंगे वहाँ जीरो वन जीरो वन जो है जाना चाहिए, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर देखिए नीचे आपको Firebase दिख रहा होगा, दिख रहा है, ये रहा, इसको आप सेलेक्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो है राइट साइड वाला जो पेन है उसमें तीन एंट्रीज है, ध्यान से देखिएगा। एक तो ये, ये सबसे पहले तो पूरी हटा दो, अगर यहाँ पे कोई एड्रेस है तो हटा दो पूरा आप, ठीक है, ये पूरा हटा दो। सेलेक्ट करेंगे और डेट दबा देंगे या बैक स्पेस से भी हटा सकते हैं। और ये देखिए बकेट है, इसको भी पूरा हटा देंगे। बकेट कहाँ काम आएगा मैं बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले तो ये हटाया, क्लीन किया, फिर ये क्लीन किया और ये बकेट भी क्लीन किया। ये तीनों एंट्रीज है, बहुत इंपॉर्टेंट एंट्रीज है, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब देखिए यहाँ सबसे ऊपर जो दिख रहा है ना टोकन, तो टोकन मैंने आपको बताया था सीक्रेट की होती है। सीक्रेट की जो कॉपी किया था, वापस नोटपैड ओपन करो, देखो ये सीक्रेट की है, इसको मैं सेलेक्ट करके कॉपी करके यहाँ पर आके कंट्रोल वी दबाकर पेस्ट कर दूंगा। ओके, नाउ यहाँ पर आए यूआरएल पे, यहाँ पर ये यूआरएल कॉपी किया, ये डाटाबेस का लोकेशन है ना, इसको कॉपी किया और फिर से इसमें आए और यहाँ पर देखिए यूआरएल पे इसको पेस्ट कर देंगे। हम्म, ठीक है। अब देखिए जो प्रोजेक्ट नेम है यहाँ पे आप जैसे कि होम ऑटोमेशन बना रहे हो, स्विच बोर्ड बना रहे हो, तो ये कौन से रूम का बना रहे हो आप वो मेंशन कर दो, या तो रूम का नाम यहाँ पे लिख दो या क्लाइंट का नाम लिख दो, सबसे बेस्ट है। तो जैसे मैंने यहाँ पे मान लीजिए लिख देता हूँ लिविंग रूम, ठीक है, तो लिविंग स्पेस रूम भी लिख सकता हूँ। जो भी नाम आप देना चाहो, जहाँ के भी लिए बना रहे हो आप, तो बेटर है तो क्लाइंट का नाम दे दो, ठीक है। और क्लाइंट के रूम का नाम भी दे सकते हो, क्लाइंट का रूम वन, क्लाइंट का रूम टू, क्योंकि आपको जो डिवाइस है ना वो रूम वन रूम टू में लगा रहेगा ना। और अच्छा यहाँ पे जो ऐप है ना, इस ऐप के साथ भी यहाँ पर भी लिख दो, वही क्लाइंट का नाम लिख दो या रूम का नाम लिख दो, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि आपके हर एक ऐप में ऑलरेडी लिखा रहेगा कि ये ऐप जो है उस डिवाइस के लिए, उस रूम के डिवाइस को कंट्रोल करने के लिए बनी है, ठीक है। देखिए अभी हम जाएंगे यहाँ पर, देखिए यहाँ मैंने लिख दिया लिविंग रूम। अब लिविंग रूम में लिख तो दिया पर ये काफ़ी बड़ा हो गया है ना, काम करते हैं इसको केवल रूम वन कर लेते हैं, ज़्यादा बेटर रहेगा। ये लिविंग हटाया, केवल रूम वन लिख देता हूँ।
ठीक है, ये तो हमने केवल यहाँ पे ये लेबल चेंज किया है रूम वन। अब आप एक काम करेंगे कि वो जो हमने बनाया था ना यहाँ पे बकेट, बकेट का नाम भी वापस कर देंगे रूम वन, और बेटर है आप क्लाइंट का नाम यहाँ पे लिख देना। ठीक है, चलिए रूम वन हमने कर दिया। अब हम यहाँ से बस हो गया कंप्लीट हमारा वर्क, है ना। अब हम क्या करेंगे कि इस प्रोजेक्ट को एक्सपोर्ट करते हैं और फिर मोबाइल में टेस्ट करते हैं कि क्या हम मोबाइल की इस ऐप के थ्रू कैसे करेंगे। देखना, बिल्ड में जाएंगे और यहाँ पे एंड्रॉयड ऐप, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो हमारी एंड्रॉयड ऐप बन जाएगी। कैसे बनेगी देखो ज़रा, एक प्रोसेस चलेगी उसके बाद। ठीक है, चल रही है ये प्रोसेस, 75% हो चुका है। ठीक है, तो जैसे ये बनेगी तो इसका डाउनलोड भी आएगा, पीसी के लिए भी डाउनलोड कर सकते हो और या बारकोड भी आएगा, बारकोड के थ्रू आप अपने मोबाइल में भी चला सकते हो, डायरेक्ट इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये 100% होते ही देखिए ये स्क्रीन आएगी आपके सामने। ठीक है, आप डाउनलोड करोगे तो आपके पीसी में एपीके फाइल डाउनलोड होगी और ये जो बारकोड स्कैनर अगर आप मोबाइल से स्कैन कर लेते हो तो आप डायरेक्ट मोबाइल में इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। तो मैं अभी आपको जो है डायरेक्ट मोबाइल में इसे स्कैन करके डाउनलोड करके इंस्टॉल करके डाटाबेस को इन बटन से एडिट करके बताऊंगा। ठीक, ये आज जो सिखाया बहुत ही क्रूशियल पार्ट है इस आईओटी का। ठीक है, बाकी सब तो आप कर लोगे, ये वाले में ही लोग कंफ्यूज रहते हैं। देखिए फ़ोन खोला हमने, यहाँ गए क्यूआर में गए, क्यूआर को स्कैन किया और स्कैन करने के बाद देखिए लिंक आया, इसको ओपन का बटन दबा दो। अब ये बोल रहा है कि डाउनलोड करो, हाँ भैया डाउनलोड एनीवे। अब ये बोल रहा है इंस्टॉल करूँ, तो हाँ कोशिश करो इंस्टॉल करने की। अब वो जो है एक बार स्कैन करेगा, ये सिस्टम का सिक्योरिटी फीचर है अपने फ़ोन का, जो स्कैन करेगा कि कहीं इस ऐप में कुछ हार्मफुल तो नहीं है। तो ठीक है, वैसे नहीं है, हमने बनाया है, फिर भी एक बार स्कैन करने दो इसको। थोड़ी देर में वो स्कैन कर लेगा और फिर हम इसे इंस्टॉल कर लेंगे। तो यहाँ हमारी ऐप ये जो है स्कैन हो रही है। ठीक है, इंस्टॉल, ये इंस्टॉल होने लग गई।
और यहाँ हमने ऐप ओपन की, देखिए ऐप ओपन की, हमको यहाँ पर केवल दो बटन्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब हम चलेंगे हमारे डाटाबेस पर, ये दिख रहा है डाटाबेस, ये रियल टाइम डेटाबेस यहाँ पे है ना। अब देखना मैं यहाँ पर जब बटन दबाऊंगा, जब मैं ऑन का बटन दबाऊंगा तो यहाँ पे देखिए रूम वन लिखा हुआ आ रहा है। इससे पहले नहीं था ये वेरिएबल, है ना, ये क्योंकि हमने बकेट बनाया था तो ये बकेट बना। अब इस बकेट के अंदर एक वेरिएबल है ये एल वन, और एल वन में देखिए यहाँ पे वन आया। जब मैंने ऑन दबाया तो वन आया, जब मैं ऑफ दबाऊंगा तो ये जीरो हो जाएगा, मतलब ऑफ हो गया वो, ठीक है। फिर से ऑन दबाया तो देखिए ये वन हो गया, ठीक है। तो अभी हम केवल इस बटन से हम यहाँ पे इस वेरिएबल की वैल्यू चेंज कर रहे हैं, ठीक है। अब अगले पार्ट में हम सीखेंगे कैसे जो है इस वेरिएबल को हमारे Arduino की रिले के स्टेटस पर डालना है, जीरो और वन को।